देखे कि चिडिया का छोटा सा बच्या है और लोगों ने इसको अपने घर से निकाल दिया कि इसकी माँ आ रही है अच्छा ये बता एक मुझको कहादर इसकी माँ नहीं आती तो इतना बड़ा कैसे होता ये अंडे में से कैसे निकलता लेकिन हमको क्या है अगर ये घोसला बना रही है चीची करें तो कुछ लोगो को पसंद नहीं होता है ऐसे लोग नेचर के लिए जंगलों में जाते हैं चिडियों के आवाज सुने के लिए अगर घर में घोसला बनाती है जिस जगह पे आप रह रहे हैं हो सकता है वहाँ पे उसका पहले पेड़ हो या जंगल हो जहां पे फ्लेट और बंगले आपके बने हैं लेकिन कोई बात नहीं इसको देखिए ऐसे उनलों गुर्ण निकाल दिया अब इतनी छोटी चिडिया का केरी सब कोई नहीं कर सकता है तो इसको सेरलेक्स अगर आप फ्लीड कराते हैं तो वही करा सकते हैं दूसरे कोई चीज मत दीजिए तो आप देखे कि वीगो है जो हम हमारे नस में लगता है ठीक है और यह सामने नीडल है इसके अंदर लगा के आपने करना क्या है सेरलेक्स को गाढ़ा करके आपको यहां पर डालना है नौर्मली और देखे कि एकदम स्मूथली वह फीडिंग करना चालू कर देगी देखे उसको चोट भी नहीं लगेगी औ और वह फीडिंग भी करेगी ऐसे तीन बच्चे हमारे पास हैं इससे क्या होगा फीडिंग भी उसका अच्छे से हो जाएगा उसको चोटने ले क्योंकि यह चीज अपने नस में जाती है ठीक है साइड से डालना है और हमेसा याद रखना है आगे से जो है यह पुटेशन क देखिए यह 8 ग्राम का है उसके हिसाब से इसको दिन में 6 बार फीडिंग की ज़रुत पड़ती है तो हम उसको फीड करा रहे हैं देखिए यह देखिए तो प्रकृति के साथ जुड़े और जीवों की मदद करें इनको आपकी ज़रुत है जैहन